हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का वेलकम है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल की कुछ जरूरी खबरों पर बात करते हैं, कुछ जरूरी अपडेट पर बात करते हैं। तो पहली और बड़ी अपडेट वो यूके की तरफ से, यानी यूनाइटेड किंगडम की तरफ से है। यूके ने अपने रेड लिस्ट को अपडेट करने का फैसला किया है। आठ और देशों को 22 सितंबर से रेड लिस्ट से बाहर कर दिया जाएगा। ये आठ देश हैं तुर्की, पाकिस्तान, मालदीव, इजिप्ट, श्रीलंका, ओमान, बांग्लादेश और केन्या। 22 सितंबर से आठ देश रेड लिस्ट से बाहर हो जाएंगे। पाकिस्तान को भी बाहर करने का फैसला किया गया है रेड लिस्ट से। पिछली बार जब रेड लिस्ट से इंडिया को बाहर करके एम्बर लिस्ट में शामिल किया गया था तो पाकिस्तान ने इस पर आपत्ति की थी। पाकिस्तानियों का कहना था कि इंडिया में कोरोना के केस ज्यादा हैं जबकि पाकिस्तान में कम है, तो इंडिया को रेड लिस्ट से बाहर कर दिया गया है जबकि पाकिस्तान को अभी रेड लिस्ट में रखा गया है। इसकी आखिर वजह क्या है? अब जो यूके की तरफ से रेड लिस्ट को अपडेट किया गया, इसमें पाकिस्तान को भी रेड लिस्ट से बाहर कर दिया गया है। इसके साथ ही एक और बढ़िया काम किया यूके ने कि 4 अक्टूबर से जो भी ग्रीन कंट्री वाले देश हैं, अगर वो फुली वैक्सीनेटेड हैं और यूके के लिए ट्रेवल करते हैं तो उनको पीसीआर टेस्ट कराने की जरूरत नहीं है। ना तो वो डिपार्चर के समय पीसीआर टेस्ट कराएंगे और ना ही वो अराइवल के समय पीसीआर टेस्ट कराएंगे। इसके अलावा उनको किसी भी तरह से Quarantine भी रहने की जरूरत नहीं है। साथ में यूके की तरफ से 4 अक्टूबर से एक और बदलाव किया गया है। जो भी लोग यूके से ग्रीन कंट्री में ट्रेवल करेंगे फुली वैक्सीनेटेड होकर, उनको पीसीआर टेस्ट कराने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये पीसीआर टेस्ट और Quarantine का तामझाम पूरी तरीके से खत्म कर दिया जाएगा 4 अक्टूबर से उन लोगों के लिए जो लोग फुली वैक्सीनेटेड हैं। उन्हें ना तो Quarantine रहने की ज़रूरत है और ना ही किसी तरह से पीसीआर टेस्ट कराने की ज़रूरत है। बहरहाल ये यूके की तरफ से एक सराहनीय कदम है। अगली अपडेट लखनऊ शारजा फ्लाइट को लेकर है। एयर इंडिया एक्सप्रेस की तरफ से जानकारी दी गई है कि एयर इंडिया एक्सप्रेस की flight I X one nine seven operate होगी 20 सितंबर, 24 सितंबर और 27 सितंबर को लखनऊ से शारजा के लिए। जो लखनऊ से डिपार्चर टाइम होगा वो रात को 10 बजे और अराइवल टाइम होगा शारजा में रात को 12:30 बजे। तो जो भी लोग लखनऊ से शारजा के लिए ट्रेवल करना चाहते हैं एयर इंडिया एक्सप्रेस की फ्लाइट से, वो 20 सितंबर, 24 सितंबर और 27 सितंबर के लिए अपना टिकट बुक कर सकते हैं। हालांकि और भी बहुत सारे फ्लाइट अवेलेबल हैं, इंडिगो के फ्लाइट अवेलेबल हैं, विस्तारा के फ्लाइट अवेलेबल हैं और भी कई सारी फ्लाइट अवेलेबल हैं। लेकिन अगर आप एयर इंडिया एक्सप्रेस से ट्रेवल करना चाहते हैं लखनऊ से शारजा के लिए तो आप 20 सितंबर, 24 सितंबर और 27 सितंबर के लिए टिकट बुक कर सकते हैं। अगली अपडेट कुवैत फ्लाइट को लेकर है। तो कुवैत ने फ्लाइट से तो पाबंदी हटा ली है, लेकिन कुवैत ने एक कोटा सिस्टम बनाया हुआ है। कोटा सिस्टम यानी कौन कौन से देश से कितने कितने लोग ट्रेवल करेंगे ये उन्होंने निर्धारित कर रखा है। तो इंडिया को जो कोटा मिला हुआ है अभी कुवैत के लिए वो 5528 का, यानी एक हफ्ते में 5528 लोग कुवैत के लिए इंडिया से ट्रेवल करेंगे। ये कोटा सिस्टम इस समय इंडिया के लिए मुसीबत बना हुआ है, मुसीबत का सबब बना हुआ है, क्योंकि 5528 लोग एक हफ्ते में कुवैत के लिए ट्रेवल करेंगे। ये संख्या भारत की आबादी के हिसाब से, भारत से ट्रेवल करने वालों के हिसाब से बहुत ही कम है। इसी वजह से अभी जो फ्लाइट दिल्ली से या मुंबई से कुवैत के लिए ऑपरेट हो रही है उसका टिकट 1,10,000 और 1,20,000 के आसपास है।
एक लाख दस हजार, एक लाख बीस हजार, ये कोई Quarantine पैकेज नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ फ्लाइट के टिकट का दाम है। आप सोचिए इस कोटा सिस्टम की वजह से लोग कितने महंगे दाम पर टिकट खरीद कर कुवैत के लिए ट्रेवल कर रहे हैं। लेकिन अब कुवैत के डीजीसीए ने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से रिक्वेस्ट किया है कि जो ये कोटा है इसको आप बढ़ा दीजिए आप, क्योंकि धीरे धीरे चीजों को नॉर्मल करिए और कोटा को बढ़ाने का समय आ गया है। अब देखना यह है कि डीजीसीए की रिक्वेस्ट पर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर क्या फैसला करती है, कोटा बढ़ाने का फैसला करती है या कोटा इतना ही रहेगा। बहरहाल हम सबको इंतजार रहेगा। अगर सऊदी अरब की दोस्तों बात करें तो सऊदी अरब अभी इंडिया से वही लोग डायरेक्ट ट्रेवल कर सकते हैं जो सऊदी अरब से वैक्सीन की दोनों डोज लगवाकर छुट्टी पर आए हुए हैं। बाकी लोग अगर कम दाम में सऊदी अरब ट्रेवल करना चाहते हैं तो वाया दुबई से ट्रेवल कर सकते हैं। एक लाख के आसपास का पैकेज है, उससे कम में पैकेज आ जाएगा तो आप दुबई से भी सऊदी अरब के लिए चौदह दिन दुबई Quarantine होकर सऊदी अरब के लिए ट्रेवल कर सकते हैं। बहरहाल आगे कोई अपडेट होगा फ्लाइट और ट्रेवल को लेकर, खासतौर पर India, Saudi, Kuwait, Qatar, Dubai, Bahrain, Oman, तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए दोस्तों आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।